Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये ड्रेस बनाने वाले हैं। ये देखिए, हमने बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस बनाई हुई है और ये अभी हमने 2 नंबर के कान्हा जी को पहनाई है। आप देखिए कितनी सुंदर लग रही है। इसे बनाना बहुत ईजी है। हमने यहाँ पे देखिए कितनी खूबसूरत सी पगड़ी बनाई है, बहुत अच्छे से फिट आ गई है कान्हा जी को। तो ये ड्रेस आप 1 नंबर और 2 नंबर और 3 नंबर के भी कान्हा जी को पहना सकते हैं, बट पगड़ी 3 नंबर के लिए नहीं आएगी। मैंने वीडियो के एंड में आपको क्लियर बताया हुआ है सब कुछ। तो इस तरह से आप ये ड्रेस 1 नंबर, 2 नंबर और 3 नंबर के कान्हा जी के लिए बना सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है amritifashionvilla50, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं और बना लेते हैं गोपाल जी के लिए ब्यूटीफुल सी crochet dress. ये देखिए, यहाँ पे मैंने येलो और व्हाइट 2 कलर में ऊन लिया है, साथ में यहाँ पे मैंने 2 mm में क्रोशिया हुक ली हुई है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। व्हाइट कलर से स्टार्ट करेंगे बुनना। कैमरे की सेटिंग थोड़ी सी चेंज करती हूँ। ये इस तरह से व्हाइट कलर का ऊन लेंगे और इसे यहाँ पे हम एक लूप बना लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे हमने इस तरह से नॉट लगा के एक लूप बनाई। अब इसमें अपने हुक को हमें डालना है इस तरह से, और हुक को डालने के बाद यहाँ पे हम चेन बनाएंगे। ये हमने एक चेन बनाई, ये देखिए ये हमने 2 चेन बनाई, यहाँ से ये हमने 3 चेन बनाई। ये देखिए, ये हमारी चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, 9, 10, 11, 12, 13, 14। हमने यहाँ पे टोटल 14 चेन बनाई। अब एक चेन हमारे हुक में है, इसके बाद हम ये 2 चेन छोड़ेंगे और तीसरी चेन में हम इस तरह से डबल क्रोशिया बना देंगे। तीसरी चेन में हमने डालना है और यहाँ पे हम डबल क्रोशिया इस तरह से बुनेंगे। फिर यहाँ पे देखिए हम नेक्स्ट चेन में डालेंगे और नेक्स्ट चेन में हमें डबल क्रोशिया बुननी है। तो अब अगली चेन से हमें सभी चेन में 2-2 बार डबल क्रोशिया बुननी है। देखिए हमने इस चेन में एक बार बुना और सेम चेन में हम फिर से डालेंगे और यहाँ पे हम एक और बार डबल क्रोशिया बना देंगे। ये देखिए हो गया। फिर यहाँ हमने नेक्स्ट चेन में डाला, फंदे को निकाला, 3 फंदे हैं, 3 से 2 और 2 से 1 कर दिया। फिर हमने इस तरह से किया, यही सेम चेन में डालेंगे और डबल क्रोशिया बना देंगे। इस तरह से हमें यहाँ पे सभी चेन में 2-2 बार डबल क्रोशिया बनानी है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। हमने यहाँ पे सभी चेन में बना दिया। अब इस तरह से यहाँ पे अपने वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखें यहाँ पे हम इस तरह से ये 1 2, हमने 2 चेन बनाई। 2 चेन बनाने के बाद यहाँ फर्स्ट चेन में हम डालेंगे और इस तरह से एक बार डबल क्रोशिया। फिर देखें सेकेंड चेन में भी हम एक बार डबल क्रोशिया, थर्ड चेन में भी हमें एक बार डबल क्रोशिया और फोर्थ चेन में हम 2 बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये देखें, ये इस तरह से हमने एक बार और यहीं सेम चेन में हमने एक और बार डबल क्रोशिया बनाई। इस तरह से हम अपना ये पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे। 3 चेन में एक एक बार, चौथी चेन में 2 बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। ये देखिए हमने यहाँ पे बुन दिया। अब क्या करेंगे, यहाँ से हम अपने वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद देखिए इस तरह से हमने यहाँ पे 1 और 2, 3 4 5, हमने यहाँ पे टोटल 5 चेन बनाई। अब ऊपर से हम 3 चेन छोड़ते हुए चौथी चेन में इस तरह से डालेंगे फंदे को, यहाँ से निकालेंगे। देखिए यहाँ पे हमें दोनों फंदे को साथ में बुन देना है। इस तरह से हमने बुन दिया। अब इस तरह से करेंगे, यहाँ फर्स्ट चेन में हमने डाला, फंदे को निकाला। देखिए 3 फंदे हैं, तीनों फंदे को हम एक साथ उतार देंगे इस तरह से। फिर यहाँ पे हमें 1 2 3, 3 चेन बनाई और यहाँ देखें पीछे से इस तरह से हम डालेंगे 3 चेन बनाने के बाद, और यहाँ से फंदे को निकाला और इसे हमने इस तरह से बुन दिया। ये देखें फिर हम इस तरह से करेंगे, यहाँ पे हमें एक चेन स्किप करनी है और नेक्स्ट चेन में डालेंगे और ये हम बना लेंगे। फिर यहाँ पे हमें 1 2 3, 3 चेन बनाई और यहाँ इस तरह से हम इसे करके बुन देंगे। फिर देखें यहाँ पे हमें एक चेन स्किप करनी है, नेक्स्ट चेन में डालेंगे और तीनों फंदे को हमने एक साथ बुन दिया। यहाँ 1 2 3, हमने 3 चेन बनाई। इस तरह से करके हम यहाँ पे डालेंगे फंदे को। ये हमने यहाँ से निकाला, 2 फंदे हैं, दोनों को एक साथ हमने बुन दिया। ये देखें ये इस तरह से हमारा डिजाइन आएगा। ऐसे ही मैं अपने पूरे राउंड पे करना है, चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे पूरे राउंड पे इसे बना दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसे इस तरह से हम देखिए नॉट लगा के और कट कर लेंगे धागे को। यहाँ पे हमने एक चेन बनाई और एक चेन बनाने के बाद हमने यहाँ से इसे कट कर देना है। अब यहाँ से हम अपना सेकंड कलर लगाएंगे, येलो वाला। ये देखिए ये हमारा हो गया। तो यहाँ पे हमें अपना दूसरा कलर लगा लेना है और किस तरह से बुनेंगे अभी मैं आपको बताती हूँ। एकदम सिंपल और आसान तरीके से यहाँ पे हमें बनाना है इसे। ये देखें यहाँ पे इस तरह से डालेंगे अपनी चेन में और चेन में डालने के बाद हमें यहाँ पे अपने ऊन को इस तरह से लगाना है। और लगाने के बाद देखें ये हमने 1 2 3, 3 चेन बनाई। इसे भी हम एक डबल क्रोशिया ही मानते हैं। देखिए यहाँ से इन दोनों को पकड़ लेती हूँ जिससे ये यहीं पे हाइड हो जाए। यहाँ से हम इस तरह से करेंगे फर्स्ट चेन में डाल के और हम यहाँ से ऐसे डबल क्रोशिया बना लेंगे। ये देखिए फिर यहाँ से हमें इस तरह से करना है, सेकंड चेन में हम डालेंगे और यहाँ से ये डबल क्रोशिया हमने बनाई। यहाँ टोटल हमारी 3 डबल क्रोशिया हो गई। फिर देखें हमने नेक्स्ट चेन में डाला, ये हमारी 4 हो गई। फिर हमने इस तरह से किया और अगली चेन में डाला, यहाँ हमारी 5 हो गई डबल क्रोशिया। ये देखिए ये मैं ऊपर से इसे छोड़ रही हूँ, इसे नहीं हम बुनेंगे, ये इस तरह से यहाँ से ऊपर से ऐसे ही रहेगा, हमें इसके नीचे नीचे से बुन लेना है। यहाँ पे हमारी 5 चेन में 5 डबल क्रोशिया हो गई है। अब देखिए हम इस तरह से करेंगे और यहाँ पे हमें अपनी देखिए ये पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी, छठी जो चेन है छठी चेन तक छोड़नी है और सातवीं चेन में हम इस तरह से इसे डालेंगे और फिर हम यहाँ पे ऐसे डबल क्रोशिया बुन देंगे। जो हमने 6 चेन छोड़ी है वो हमारी स्लीव वाली चेन है। देखिए यहाँ पे हमें सभी चेन में सिर्फ एक एक बार इस तरह से बुनते चले जाना है।
ये देखिए हमने यहाँ पे इस तरह से 3 चेन में अभी बुना है। ऐसे करेंगे, ये हमारा 4 चेन में हुआ, ये 5 चेन में हुआ, ये 6 चेन में हुआ, 7 चेन में हमने इसे बुना। ये देखें अब यहाँ से हमें क्या करना है, ये देखें 1 2 3 4 5 6, 6 चेन छोड़ के फिर 7वीं चेन में हमें अपना इधर वाला पल्ला बुन लेना है। इस तरह से करेंगे और 1 2 3 4 5 6, 6 चेन छोड़ने के बाद 7वीं चेन में हमने इस तरह से डालना है और यहाँ एक और बुन लेते हैं क्योंकि उधर हमारा थोड़ा सा एक्स्ट्रा बच जा रहा है। अब यहाँ से गिन लेते हैं, 1 2 3 4 5 6 7, 7वीं चेन से अब यहाँ पे देखिए 5 चेन हमारी बची हुई है, तो 5 चेन में हम अपना पीछे वाला पल्ला बुन लेंगे। ये हमने जो 2 छोड़ा है वो दोनों हमारी स्लीव हो जाएगी और ये हमारा बैक का पल्ला है और बीच में हमने जो 8 चेन में डबल क्रोशिया बनाई है वो हमारा फ्रंट का पल्ला है। ये इधर भी हमारी देखिए 5 डबल क्रोशिया हो गई इस तरह से। ये कुछ इस तरह से लुक आएगा इसका। ये देखिए अब हमें यहाँ पे क्या करना है, ये नीचे वाले हिस्से पे एक रो और बनानी है, तो हम यहाँ पे इस तरह से बुनेंगे इसे। ये हमने यहाँ 1 2 2 चेन बनाई, इस तरह से फर्स्ट चेन में डालेंगे और हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। हमें यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना देनी है। ये ऐसे करके डबल क्रोशिया हमें बनानी है। एकदम सिंपल और आसान सा तरीका है गाइस, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको, बहुत आसानी से आप बना सकते हैं और बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस हमारी बन के रेडी होगी। तो चलिए मैं यहाँ सभी चेन में यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने अपनी रो यहाँ पे कंप्लीट कर ली, हमारी चोली रेडी हो गई। मैं आपको दिखाऊं, ये देखिए ये इस तरह से आएगी ऐसे करके। ये हमारी यहाँ पे चोली रेडी हो गई है। अब यहाँ से हम अपना घेर स्टार्ट करेंगे। घेर हमें किस तरह से बुनना है, एकदम सिंपल और आसान तरीके से हम बुनेंगे घेर। ये देखिए यहाँ पे हमें 1 2 2 चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। फर्स्ट चेन में हमने डाला और यहाँ पे हमने डबल क्रोशिया बनाई और यही सेम चेन में डाल के एक और बार बना लेंगे। फिर देखिए हमने नेक्स्ट चेन में डाला, इसमें भी हमने ये एक बार और यही सेम चेन में एक और बार बनाया। फिर अगली चेन में भी हम 2 बार बनाएंगे। ये देखें ये एक बार हुआ और यही सेम चेन में डाल के हमने एक और बार इसे बुन दिया। ऐसे ही हमें यहाँ सभी चेन में 2-2 बार डबल क्रोशिया बुनी है। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक रो बना लिया। अब सेकेंड रो किस तरह से बुनेंगे, इस तरह से हमें यहाँ पे 2 चेन फिर से बनानी है और 2 चेन हम बनाने के बाद क्या करेंगे, ये देखें यहाँ पे हमें इस तरह से फर्स्ट चेन में हमने एक बार, सेकंड चेन में भी हमने एक बार डबल क्रोशिया बनाना है। ये देखें ये इस तरह से हमने सेकंड चेन में भी एक बार बनाया और थर्ड चेन में हम दो बार डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये एक, यही सेम चेन में हमने एक और बार बना दिया। ऐसे ही हमें यहाँ पूरी रो कंप्लीट करनी है, दो चेन में एक एक बार और तीसरी चेन में दो बार डबल क्रोशिया बनाते हुए। यहाँ पे हमने देखिए अपनी दूसरी रो भी कंप्लीट कर दी है। ये इस तरह से सेकंड रो हमारी कंप्लीट हो गई। अब थर्ड रो यहाँ पे हम किस तरह से बुनेंगे, ये देखें यहाँ पे हमें 1 2, हमने दो चेन बनाई, इस तरह से करेंगे। यहाँ एक चेन स्किप करने के बाद नेक्स्ट चेन में हमने डाला, इस तरह से फंदे को निकाला, तीन फंदे, तीनों को एक साथ हमने उतार दिया। उतारने के बाद हम यहाँ पे 1 2 2 इस तरह से चेन बनाएंगे और ऐसे करेंगे। फिर देखें यहाँ सेम चेन में डाल के हम इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बुनेंगे। फिर हम ऐसे करेंगे, यहाँ पे 1 और 2, दो चेन स्किप करने के बाद तीसरी चेन में हम डालेंगे और यहाँ पे हमने इस तरह से हाफ डबल क्रोशिया बुन लिया। बुनने के बाद फिर यहाँ 1 और 2, दो चेन बनाएंगे और ऐसे करेंगे। फिर सेम चेन में डाल के हम हाफ डबल क्रोशिया बुन लेंगे। फिर यहाँ पे देखें 1 और 2, दो चेन स्किप करने के बाद तीसरी चेन में हम डालेंगे और यहाँ हम हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे। फिर यहाँ 1 और 2, दो चेन बनाएंगे और यहीं सेम चेन में डाल के हम फिर से हाफ डबल क्रोशिया बुन लेंगे। फिर यहाँ देखें 1 और 2, दो चेन गैप करने के बाद तीसरी चेन में डालेंगे और हाफ डबल क्रोशिया बनाएंगे और उसके बाद फिर यहाँ 1 और 2, दो चेन बनाने के बाद सेम चेन में डाल के फिर हम हाफ डबल क्रोशिया बुनेंगे। ऐसे हमें अपना ये पूरा रो कंप्लीट करना है। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे अपना रो कंप्लीट कर लिया। अब यहाँ से मैंने व्हाइट कलर का ऊन ले लिया है, ये हम यहाँ से हम व्हाइट कलर से बुनेंगे। इसे हम येलो वाले को हल्का सा खींच लेते हैं, व्हाइट कलर से हमें बुनना है। किस तरह से हम बुनेंगे ये देखिए आप यहाँ से ऐसे करेंगे और ये जो हमने एक ही चेन में दो बार हाफ डबल क्रोशिया बनाई है और बीच में हमने जो दो चेन बनाई हुई है हम उसमें डालेंगे इस तरह से। और यहाँ देखें तीन फंदे हैं तो दो फंदे से एक बार और दो फंदे से एक बार, इस तरह से हमने किया। और यहाँ पे 1 2 3, तीन हमने चेन बनाई और इसे यहाँ पीछे से हम इस तरह से ज्वाइंट कर लेंगे। ये देखिए हमने एक बार किया, फिर यहाँ पे करेंगे और यहीं सेम जगह हम डालेंगे। फिर से हमने यहाँ पे डबल क्रोशिया बुन दी। बुनने के बाद 1 2 3 हमने यहाँ तीन चेन बनाई और यहाँ फिर से हम इस तरह से डाल के इसे बुन लेंगे। हमने दो बार किया, फिर यहीं सेम चेन में डालेंगे और ये हमने इस तरह से इसे बुना। बुनने के बाद 1 2 3 हमने यहाँ तीन चेन बनाई। तीन चेन बनाने के बाद यहाँ पे इस तरह से डालेंगे। डालने के बाद हमने फंदे को निकाला और इसे हमने इस तरह से बुन लिया।
ये देखिए जैसे हमने यहाँ पे 3 बार बनाया था वैसे ही हमने सेम चेन में डाल के 5 बार बना लिया। अगर आप अब यहाँ पे देखेंगे तो देखिए सेकंड वाला वी हमारा यहाँ पे है, जहाँ हमने एक ही चेन में देखिए 2 बार ये हाफ डबल क्रोशिया बनाई है और इसके बीच में हमने 2 चेन बनाई हुई है। तो ये हमारा यहाँ पे वी है। हमें क्या करना है, यहाँ से हम इस तरह से यहाँ पे ऐसे डाल के इस बार बुनेंगे। यहाँ पे हमने जो ये अपना 5 बुना हुआ है इसे हम यहाँ पे अटैच करेंगे। ये देखें इसके फ्रंट से यहाँ पे इस तरह से हमने डाला, डालने के बाद यहाँ से फंदे को हम निकालेंगे और निकालने के बाद यहीं पे हम इसे इस तरह से स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ लेंगे। ये देखिए हमारा जुड़ गया है। एक वी हमारा पीछे छूटेगा। अब हम दूसरे वी में बुनेंगे, इसे इस तरह से करेंगे और ये हमने अपने दूसरे वी में डाला। डालने के बाद यहाँ पे हमने इस तरह से डबल क्रोशिया बुन दी। ये देखें ये हमने बुन लिया। बुनने के बाद यहाँ 1 2 3 हमने 3 चेन बनाई। 3 चेन बनाने के बाद हम फिर वही सेम चीज करेंगे। पीछे से हमारा एक एक वी सभी फ्लावर के बीच में छूटता चला जाएगा। ये देखें इस तरह से। फिर हम यहाँ पे क्या करेंगे और इसी में हमें 5 बार बनाना है। तो अभी हमारा ये एक बार हुआ है। ये देखें ये हमारा इस तरह से 2 बार हो गया। फिर 1 2 3 हमने 3 चेन बनाई और यहाँ से हम इसे बुन लेंगे। फिर हमने यहाँ ऐसे किया, इसमें डाला हमने ए डबल क्रोशिया बनाने के बाद 1 2 3, 3 चेन बनाई और इसे हम यहाँ से इस तरह से करके बुनेंगे। हमारा 3 बार हो गया। देखें ये हमारा चौथा है। 1 2 3, 3 में हमने इस तरह से इसे बुन दिया। फिर हमने ऐसे किया और यहाँ पे डाल के हमने इसे बुन लिया। 1 2 3, ये हमारा पांचवा कंप्लीट हो गया। अब देखिए हमने पांचवा कंप्लीट कर लिया। अब इसके बाद हमारी वी ये वाली है। तो देखिए ये यहाँ से हमने डाल के एक ही में इधर से एक आ गया है हमारा हाफ डबल क्रोशिया, इधर से एक है और यहाँ पे हमारी चेन है। तो ये हमारा वी है। हम यहाँ इसके पीछे से इस तरह से यहाँ पे डालेंगे और डालने के बाद हम इसे यहाँ पे इस तरह से स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ेंगे। ये देखें ये इस तरह से फ्लावर हमारा आएगा ऐसे करके। ऐसे ही हमें इसके पूरे राउंड पे बनाना है। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे वाइट कलर से बना दिया है और यहाँ से अपने उनको कट कर दिया। अब हम यहाँ पे अपने येलो कलर से बुनाई स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ से हम डायरेक्ट ये जो देखिए हमने यहाँ पे अपना वी छोड़ा हुआ था एक एक, ये जहाँ पे आपका फ्लावर इस तरह से ज्वाइंट होगा वही इसी के पीछे ये हमने एक एक वी छोड़ा था, हम इसी से स्टार्ट करेंगे। तो ये देखें यहाँ पे हम इस तरह से ले आएंगे इसे और यहाँ से आप बहुत खींच के ना ले आए, एकदम नॉर्मल। फिर देखें यहाँ हम चेन बनाएंगे 1 2 3 4, हमने यहाँ 4 चेन बनाई।
इस तरह से करेंगे। ये देखें यहाँ पे हमने डाला वी में और इसे हमने खींच लिया। एक बार हमने किया, फिर इस तरह से किया, दो बार हमने किया, फिर इस तरह से किया, ये तीन बार हुआ, फिर ऐसे किया और ये हमारा चार बार, चार बार हमने किया। अब देखिए यहाँ से इस हम ऊन को पकड़ेंगे, पकड़ने के बाद यहाँ से हमने इस तरह से किया और यहाँ इससे निकाल लेंगे हम। निकालने के बाद जहाँ से हमने इसे पकड़ा था उसमें हमें डालना है। डालने के बाद यहाँ से फंदे को निकालेंगे और निकालने के बाद इस तरह से हम इसे बुनेंगे। ये देखिए यहाँ तक बुनने के बाद हमें क्या करना है, यहाँ पे हमें 1 2 3 और ये 4, 4 चेन बनाई, यहाँ पे हम ले आएंगे और इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ेंगे। फिर यहाँ पे 1 2 3 4, 4 चेन बनाई, यहाँ पे हम इसे स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ेंगे। फिर यहाँ पे 1 2 3 4, 4 चेन बनाई, फिर सेम जगह पे डाल के और स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद हमें यहाँ 1 2 3 4 5, 5 चेन बनानी है और यहाँ अपने वी में डाल के हम इसे इस तरह से स्लिप स्टिच की हेल्प से जोड़ देंगे। ये हमारा यहाँ पे एक फ्लावर कंप्लीट हो गया है। ये देखें ये इस तरह से इसके बीच बीच में से आएगा। अब हमें अपना सेकेंड फ्लावर इस वाले वी पे बनाना है। किस तरह से बनाएंगे, ये देखिए यहाँ तक बनाने के बाद हमें यहाँ पे 5 चेन बनानी है। 1 2 3 4 5, 5 चेन बनाने के बाद हम अपनी सेकेंड we में हम इस तरह से इसे जोड़ेंगे और यहाँ पे जोड़ने के बाद फिर हमें इसमें इसी तरह से फ्लावर बना लेना है। ऐसे हम अपने पूरे राउंड पे बनाएंगे। यहाँ पे हमें पीछे पीछे से वी जो मिलता जाएगा उस पर बनाते जाना है। सभी फ्लावर के बीच बीच में हमें एक एक मिलेगा। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने बना दिया और यहाँ से हमने इसे देखिए यहाँ पे भी एक बना दिया, यहाँ पे ज्वाइंट करके इसे एक बना दिया है। इस तरह से हमारा ये हो गया। अब हमें यहाँ पे येलो कलर से आउटलाइन करनी है। तो देखिए किस तरह से करेंगे। इसके नेक पे हम करेंगे, यहाँ से इस तरह से अपने ऊन को फंसाएंगे। ये देखें फंसाने के बाद हमें यहाँ पे चेन बनानी है। हमने एक चेन बनाई, एक चेन बनाने के बाद देखें यहाँ पे हमने नेक्स्ट चेन में इस तरह से डाल के और सिंगल क्रोशिया बनाई। उसके बाद देखिए हमें यहाँ पे 1 और 2, दो चेन छोड़ने के बाद यहाँ पे डालना है। फिर इस तरह से हमें सिंगल क्रोशिया बनानी है। फिर यहाँ पे 1 और 2, दो चेन छोड़ने के बाद इस तरह से हम बनाएंगे। दो दो चेन स्किप करके हमें बनाना है। ऐसे हम यहाँ इसके पूरे राउंड पे बना के यहाँ नॉट लगा के कट कर देंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी ड्रेस यहाँ पे कंप्लीट हो गई। हमने इस पे देखिए इस तरह की नक थी मेरे पास, ये मैंने लगा दी है कट करके यहाँ पे, और यहाँ भी एक राउंड लगा दिया है, पीछे से डोरी बना दी है बांधने के लिए। ये देखें इस तरह से चेन बनाई है। तो ये हमारी ड्रेस कंप्लीट हो गई। अब चलिए पगड़ी देख लेते हैं। पगड़ी के लिए मैंने यहाँ पे चेन बना ली है। मैंने 35 चेन बनाई है। इसके अंदर हमें डबल क्रोशिया बनानी है। किस तरह से बनाएंगे देखिए, एक चेन मेरे हुक में, इसके बाद हम 2 चेन छोड़ेंगे और इस तरह से तीसरी चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे। ये मैंने तीसरी चेन में डबल क्रोशिया बनाया। फिर ऐसे करेंगे, यहाँ अगली चेन में हम डबल क्रोशिया बनाएंगे।
इस तरह हमें यहाँ सभी चेन में सिर्फ एक एक बार डबल क्रोशिया बनानी है। तो चलिए मैं यहाँ पे सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे एक रो बना लिया। अब इस तरह से अपने वर्क को टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद यहाँ पे हमें एक और दो, दो चेन बनाई और यहाँ फर्स्ट चेन में हम इस तरह से डबल क्रोशिया बनाएंगे। ऐसे ही हमें यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बनाते चले जाना है। तो चलिए मैं यहाँ सभी चेन में एक एक बार डबल क्रोशिया बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे दो रो बना ली है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे से इस तरह से ऐसे फोल्ड करेंगे। ये देखिए यहाँ से आप ऐसे सीधा रखें, सीधा रखने के बाद इधर से थोड़ा सा और थोड़ा सा इधर से ऐसे फ्रंट से हमारा इस तरह से शेप आ जाए। और उसके बाद हम बैक पे ऐसे ले आएंगे और ये वाला हिस्सा हमारा यहाँ आएगा, ये देखें, और ये वाला हिस्सा भी यहाँ ऐसे अंदर आएगा। और यहाँ पे ऐसे हम एक उंगली डाल के यहाँ से यहाँ तक इसे सिल देंगे। ये देखिए ये हमारी पगड़ी यहाँ पे इस तरह से रेडी होगी। चलिए मैं इसे सिल लेती हूँ, फिर आके आपको इस पर डिज़ाइंस बता दूंगी कैसे बनानी। ये देखिए ये हमारी पगड़ी का बेस यहाँ पे रेडी हो गया। अब मैंने यहाँ पे वाइट कलर का ऊन ले लिया है। यहाँ हम इस तरह से इसे लगाएंगे वाइट वाले ऊन को। यहाँ से हमने इस तरह से अटैच किया। अटैच करने के बाद ऐसे करेंगे और यहाँ एक और दो, दो चेन छोड़ने के बाद देखें तीसरी वाली चेन में हम डालेंगे और डालने के बाद यहाँ पे हमने इस तरह से डबल क्रोशिया बनाई। डबल क्रोशिया बनाने के बाद 1 2 3, 3 चेन बनाई और यहाँ पे हम इसे इस तरह से बुनेंगे। जैसे हम अपना डिज़ाइन बना रहे थे वैसे ही हमें बनाना है। फिर ऐसे करेंगे और जिस चेन में हम डाल के बुने रहे थे इसे देखिए जिस चेन में हमने डाला था उसी में डाल के फिर से यहाँ डबल क्रोशिया बनाएंगे और यहाँ 1 2 3, 3 चेन बनाने के बाद फिर से हम अपना वही सेम तरीके से डिज़ाइन यहाँ पे बनाएंगे। देखिए ऐसे हमें इसमें डाल के कम से कम 6 से 7 बार बुन लेना है। चलिए बुन लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे 1 2 3 4 5 6, 6 बार बनाने के बाद यहाँ पे ज्वाइंट करके और कट कर दिया। अब हम यहाँ पे अपने येलो वाले से बुनेंगे। ये इस तरह से येलो वाले को हमने यहाँ पे लगाया। लगाने के बाद यहाँ 1 2 3, 3 चेन बनाएंगे और इस तरह से यहाँ पे हमने डाला। डालने के बाद एक बार हमने इसे खींच लिया, फिर देखें ये हमने 2 बार खींच लिया और ये हमने 3 बार खींच लिया। खींचने के बाद देखिए यहाँ से हम इस तरह से इसे निकालेंगे और निकालने के बाद यहाँ ये जो हमने पकड़ा हुआ था इसमें से इस तरह से हम इसे बुनेंगे। बुनने के बाद 1 2 3, 3 चेन बनाने के बाद यहाँ पे हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। फिर हमें यहाँ पे 1 2 3, 3 चेन बना के यहाँ इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देना है। और फिर यहाँ पे हम 1 2 और ये लास्ट 3, 3 चेन बना के यहाँ इसे स्लिप स्टिच से जोड़ेंगे। और जोड़ने के बाद हमें यहाँ पे क्या करना है, देखें ये 1 2 3, 3 चेन बना के और जहाँ हमने डाल के बुना था वहीं पे हम इसे स्लिप स्टिच से जोड़ देंगे। यहाँ जोड़ने के बाद हमने 1 2 3 4 5, 5 चेन बनाई और दूसरा वाला और बना लेते हैं। देखिए 6 7, 7 चेन बनाने के बाद दूसरा वाला हम यहाँ पे बनाएंगे अपने फ्लावर के एक साइड और दूसरी साइड ये है। इस तरह से यहाँ पे हमने जोड़ लिया। अब यहाँ पे भी हम सेम तरीके से एक बनाएंगे। चलिए बना लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे बना दिया है। अब इस पे भी हम अपनी वही स्टोन वाली चेन लगा देंगे और थोड़ी सी मोती वोती लगा के इसे डेकोरेट कर देंगे। चलिए कर लेती हूँ, फिर आगे दिखाऊंगी क्या करना है। ये देखिए हमारी पगड़ी यहाँ पे रेडी हो गई। मैंने यहाँ पे ये स्टोन वाली चेन लगा दी और यहाँ पे पर्ल लगा दी है। ये भी मैंने देखिए इस तरह की गोल्डन वायर थी मेरे पास, उससे यहाँ पे मोती लगा दी। अब ये ड्रेस मैं आपको पहना के दिखाती हूँ कान्हा जी को। ये देखिए मैंने यहाँ पे 2 नंबर के कान्हा जी को लिया है। इस तरह से पहनाएंगे ड्रेस। यहाँ से मैंने 3 नंबर को भी पहना के देखी है, ड्रेस हमारी आ जाएगी आसानी से। पगड़ी आपको थोड़ी सी बड़ी बनानी होगी, पगड़ी नहीं आएगी 3 नंबर को, और आप ये 2 नंबर और 1 नंबर को इजीली पहना लेंगे, पगड़ी और ड्रेस दोनों। तो इस तरह से हम अब यहाँ पे डोरी को बांधेंगे। देखिए यहाँ से ऐसे हम सेट कर देंगे और सेट करने के बाद यहाँ पे आप चाहें तो चिट चैट बटन वगैरह लगा सकते हैं। यहाँ से ये वाली डोरी इधर और ये वाली डोरी इधर, इस साइड एक्सचेंज करके हम इस तरह से बांध लेंगे। बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस है और बहुत आसान तरीके से आप इसे पहना सकते हैं। ये ऐसे करके आएगी। आगे से जब हम ले जाके पीछे बांधते हैं तो फिटिंग बहुत अच्छी आती है। यहाँ पे हमें बांध देना है और बांधने के बाद हम अपनी डोरी यहीं से हाइड कर लेंगे। ये देखें इस तरह से हमने बांधा और बांधने के बाद यहाँ पीछे से हम यहीं अंदर छुपा देंगे डोरी को, जिससे हमारी डोरी यहाँ पे दिखे ना। ये इस तरह से आई है। आप देखिए कितनी खूबसूरत लग रही है इनके ऊपर, बहुत ही सुंदर लग रही है। और साथ में ये पगड़ी हम पहना देते हैं तो पगड़ी भी बहुत अच्छे से फिट आ जाती है, फैलती है पगड़ी इस तरह से। ये देखिए सेट हो जाएगी। ये देखिए इस तरह से पगड़ी आ गई है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अब हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।